तो यहाँ पे बात यह है कि हम अलिखित संविधान के गुणों की चर्चा हम कर रहे हैं, पर जब हम गुणों की चर्चा कर रहे हैं लेकिन साथ में हम दोष भी बता रहे हैं। क्यों दोष बता रहे हैं? क्योंकि जो अलिखित संविधान है अगर प्रैक्टिकली हम देखें तो ये उतनी सक्सेसफुल हमें नज़र नहीं आती। अगर हम राजतंत्र की बात करें या मुगल साम्राज्य की बात करें या ब्रिटिश शासन की भी बात करें तो यहाँ पर भी कुछ ना संविधान है या प्रशासनिक नियम कानून वो ज़रूर बनाते थे और उसको लिखते भी थे। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो अलिखित संविधान है वो सक्सेसफुल ज़्यादा नहीं हो पाता, उसको लिखना भी ज़रूरी होता है। दुनिया के अधिकांश देशों ने लिखित संविधान को अपनाया है। पर जब हम गुणों की चर्चा कर रहे थे तो हमने उनके दोषों की भी चर्चा की है। दोषों की चर्चा की है, कहने का मतलब ये है कि अलिखित संविधान के गुण कम हैं पर उसके दोष ज़्यादा हैं। आइए हम देखते हैं कि अलिखित संविधान के दोष क्या हैं। अलिखित संविधान का जो पहला जो दोष है वो है अस्पष्ट और अनिश्चित। इसकी अधिकांश बातें लिखित ना होने के कारण यह अस्पष्ट और अनिश्चित होती है। संविधान की व्याख्या में कठिनाइयों के साथ-साथ इस उसके किसी धारा के संबंध में भी विवाद हो सकता है। संविधान को निश्चित करने व स्पष्ट करने के लिए बार-बार परिवर्तन की आवश्यकता पड़ती है। यहाँ पर हम देखेंगे कि जो ब्रिटेन है और जो न्यूजीलैंड है, यहाँ पर अलिखित संविधान है और यह संविधान सक्सेसफुल है। क्यों है? क्योंकि ये जो देश हैं इनका क्षेत्रफल भी छोटा है, इनकी जनसंख्या भी बहुत कम है और इनके इतिहास को देखें तो इनके इतिहास में भी हमें एकरूपता देखने को मिलती है। लेकिन क्या संघात्मक राज्यों में जहाँ पर जनसंख्या भी बहुत है और क्षेत्रफल भी बहुत है, वहाँ पर एक जगह या केंद्र सरकार के पास ही शक्ति नहीं दी जा सकती है, राज्यों को भी शक्ति देना ज़रूरी है। तो यहाँ पर शक्ति का जो विभाजन है वो हमें देखने को मिलता है और शक्ति का विभाजन है तो जाहिर सी बात है कि उसका स्पष्ट उल्लेख करना भी ज़रूरी है। आइए हम एक उदाहरण देखते हैं अमेरिका का। अमेरिका के देखें तो अमेरिका में औपनिवेशिक शासन था ब्रिटेन का और सारी जो शक्तियां थी वो ब्रिटेन के पास होती थी।
मध्यवर्ती सरकार के पास कोई शक्ति नहीं है, निचली सरकार के पास कोई शक्तियां नहीं है। तो ऐसे में जब अमेरिका का संविधान बनाया गया तो वहाँ पर स्पष्ट उल्लेख किया गया कि जो मध्यवर्ती जो सरकार है उनके पास शक्तियाँ होंगी और राज्य चाहे तो वो संघ से अलग हो सकता है। तो स्पष्ट उल्लेख करना यहाँ पर ज़रूरी था। अगर स्पष्ट उल्लेख नहीं होता तो यहाँ पर भी विवाद की स्थिति देखने को मिलती। लिखा हुआ है फिर भी विवाद होते हैं, अगर ना लिखा हो तो कितना विवाद यहाँ पर होगा। दूसरा हम इसका उदाहरण देख सकते हैं आपातकालीन उपबंध को लेकर। इसमें हम देखेंगे मिडिल ईस्ट को देख सकते हैं और पाकिस्तान को देख सकते हैं। जब भी यहाँ आपात की जब स्थिति आती है तो ये जो देश हैं उस स्थिति से जल्दी उबर नहीं पाते हैं। पाँच से छः साल जो है इनको लग जाते हैं उस कंडीशन से उभरने के लिए, और इनका जो देश जो है इस आपात स्थिति के कारण 20 से 25 वर्ष तक ये पीछे चला जा सकता है। और इसका हम एक और उदाहरण देख सकते हैं भारत का। भारत में जैसे शिक्षा का अधिकार रखा गया है अनुच्छेद 21 ए में, इसमें ये प्रावधान है कि जो गरीब बच्चे हैं उनको निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी, जिसमें हम ये भी देखते हैं कि जो प्राइवेट जो स्कूल है एक निश्चित मात्रा में गरीब जो बच्चे हैं उनको निःशुल्क शिक्षा देंगे, जिसके लिए वो बाध्य नहीं है। यदि हम इसको भारत की संस्कृति पर, प्रथा और परंपराओं के ऊपर अगर हम छोड़ दें तो ये जो शिक्षा का जो अधिकार है ये प्राप्त होने में पचास वर्ष या उससे भी अधिक वर्ष यहाँ पर लग जाएगा। तो हम इतना समय हम वेट करें कि प्रथा और परंपरा के आधार पर नहीं, इसलिए संविधान को लिखना ज़्यादा महत्वपूर्ण है। लिखने से स्पष्टता आती है और निश्चितता आती है, इसलिए लिखित संविधान होना जरूरी है। दूसरा है अस्थिर व लचीलापन। अलिखित संविधान परिवर्तनशील या लचीला होता है। इस कारण आवेश में आकर निहित स्वार्थों की पूर्ति के लिए अविवेकपूर्ण, अन्यायपूर्ण और जनहित के विरुद्ध संशोधन किए जाते हैं। अतः अलिखित संविधान उक्त कारणों से अस्थायी और कमजोर होता है। इसका जो उदाहरण है वो है रूस और चीन।
यहाँ का जो संविधान है लिखित तो है पर वो लचीला भी बहुत ज़्यादा है। तो रूस के और चीन के जो राष्ट्रपति हैं उन्होंने अपने पद को आजीवन, कहने का तात्पर्य ये है कि उन्होंने अपने पद को मन चाहे समय के लिए स्थिर कर दिया है, अपने पद को उन्होंने सुरक्षित कर दिया है। आज दुनिया के सामने एक बहुत बड़ी बातें हैं कि निजता का जो अधिकार है उस पर विश्व चर्चा कर रहा है, उसकी ओर आगे बढ़ रहा है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने अपनी घोषणा पत्र में कहा कि निजता का अधिकार होना चाहिए और भारत में भी इसकी चर्चा चल रही है। पर ऐसा देश चीन और रूस जहाँ के राष्ट्रपति ने अपने पद को सुरक्षित रख लिया है, यहाँ पर अगर राष्ट्र की सुरक्षा को लेकर अगर ये प्रश्न उठे कि राष्ट्र की सुरक्षा सर्वोपरि है और इसके लिए सारे जो नागरिक हैं उनके फ़ोन को टैप किया जाएगा, तो ये आसानी से इस नीति को क्रियान्वित कर सकते हैं। तो हम देखेंगे कि लचीला जो संविधान होता है, अलिखित संविधान होता है, तो स्वार्थ में आकर उसमें आ, कई सारे जन जनता के जो हितकर भी नहीं होते हैं ऐसे कार्यों को भी किया जा सकता है। तीसरा है नागरिक अधिकारों की रक्षा में असमर्थ। जिस देश में संविधान अलिखित होता है उस देश की व्यवस्थापिका अपनी इच्छा अनुसार संविधान में संशोधन कर नागरिकों के अधिकार को समाप्त कर सकती है और अलिखित संविधान में नागरिकों के अधिकार की सुरक्षा नहीं होती। अगर संविधान में लिख दिया जाए तो नागरिक के अधिकार वहाँ पर सुरक्षित होते हैं। जैसे हम उदाहरण हम देखते हैं कि ब्रिटेन को हम उदाहरण में देखते हैं। ब्रिटेन में जो स्वतंत्रता है वो नकारात्मक स्वतंत्रता है। नकारात्मक स्वतंत्रता से तात्पर्य है व्यक्ति जो कार्य करना चाहे वो उस कार्य को कर सकता है। यदि वो किसी का मर्डर करना चाहे तो वो मर्डर भी कर सकता है। यहाँ पर अगर संसद को लगता है कि ये अधिकार इनके पास नहीं होने चाहिए या न्यायपालिका को ऐसा लगता है कि ये अधिकार इनके पास नहीं होने चाहिए, तो जब तक संसद या न्यायपालिका उस अधिकार को खारिज ना कर दे तब तक वो व्यक्ति उस कार्य को कर सकता है। पर भारत है और अमेरिका है, यहाँ पर जो स्वतंत्रता है वो सकारात्मक स्वतंत्रता है। यहाँ पर व्यक्ति अपने अधिकारों का प्रयोग जो है वो कर सकता है, पर व्यक्ति के अधिकार से दूसरे व्यक्ति के जीवन में जीवन में कोई कष्ट नहीं आने चाहिए।
तो अगर हम बात करें फिर से ब्रिटेन की, तो ब्रिटेन में वहाँ के नागरिकों को, जबकि वहाँ प्रजातंत्र सोलह सौ अट्ठासी से सोलह सौ नवासी में स्टार्ट हुआ है, फिर भी वहाँ के लोगों को महिला मताधिकार के लिए लड़ना पड़ा। क्यों लड़ना पड़ा? क्योंकि वहाँ पर संविधान जो है अलिखित है और परिवर्तनशील है, यहाँ पर नागरिकों के अधिकारों की रक्षा की कोई गारंटी नहीं है। पर भारत में देखिएगा, भारत में जो वर्ण व्यवस्था थी उसको समाप्त करने के लिए अनुच्छेद पंद्रह दो बनाया गया है, जिसमें हम देखते हैं कि कोई भी व्यक्ति भारत में किसी भी कुआँ है, तालाब है, घाट है, मार्ग है, इसका उपयोग वो कर सकता है। ऐसा क्यों? क्योंकि संविधान में लिखा है और अधिकार दिया गया है। तो लिखित होते हैं अधिकार संविधान में, इससे नागरिकों की अधिकारों की सुरक्षा होती है। संघात्मक राज्यों का हम एक उदाहरण हम देखते हैं। जब ब्रिटेन ने उपनिवेश बनाना आरंभ किया, तब उन्होंने देखा और ये महसूस किया कि हमारा जो ब्रिटेन है ये तो छोटा सा है और यहाँ पर हम एकात्मक व्यवस्था के अनुसार हम शासन करते हैं, पर जो हमारा उपनिवेश है ये बहुत बड़ा है, हमसे 10-12 गुना बड़ा है, तो हम यहाँ पर शासन कैसे करें। शुरुआत में तो उन्होंने एकात्मक शासन ही किया, पर उनको एहसास हो गया कि हम एकात्मक शासन नहीं कर पाएंगे, यहाँ हमें राज्यों को शक्ति देना ज़रूरी है। फिर उन्होंने संघात्मक व्यवस्था के द्वारा शासन करना शुरू किया। संघात्मक व्यवस्था में राज्यों को शक्ति देनी शुरू करी। ब्रिटिश जो हैं, महत्वपूर्ण जो विषय हैं जैसे कि प्रतिरक्षा है, विदेश है, संचार है, इन महत्वपूर्ण विषयों को अपने पास रखते थे और बाकी सारे जो विषय होते थे उसके लिए राज्यों को शक्ति दी होगी। तो ये संघात्मक व्यवस्था के लिए जो लिखित संविधान और शक्ति का विभाजन ज़रूरी होता है। और यहाँ पर ये भी देखिएगा, क्योंकि शक्तियाँ बटी हुई हैं तो जाहिर सी बात है कि विवाद होंगे ही होंगे, इसलिए लिखित संविधान होना चाहिए। और भारत जो है और अमेरिका है, यहाँ लिखित संविधान है, फिर भी यहाँ विवाद देखने को मिलता है। तो इसी से ये पता चलता है कि अलिखित में कितना विवाद यहाँ पर होगा।
ज़रूरी नहीं है कि बड़ा क्षेत्रफल हो, बड़ी जनसंख्या हो तो ही संघात्मक व्यवस्था होगी। स्विट्जरलैंड जो है एक छोटा सा देश है और वहाँ पर भी संघात्मक व्यवस्था है। क्यों है? क्योंकि स्विट्जरलैंड में फ्रेंच भी हैं, स्वीडिश भी हैं और जर्मन भी हैं, ये सारे लोग वहाँ पर रहते हैं। तो इस विविधता की वजह से भी वहाँ संघात्मक शासन प्रणाली को अपनाई गई है। पांचवा, राजनीतिक दलों के हाथों का खिलौना। अलिखित संविधान में साधारण बहुमत से आसानी से ही संविधान संशोधन हो जाते हैं। सदैव यह खतरा बना रहता है कि जो भी सत्ता में आता है वह अपने हित के लिए अपनी इच्छा अनुसार संविधान में परिवर्तन कर लेता है। इस प्रकार अलिखित संविधान सत्तारूढ़ दल बहुमत या उनके नेताओं के हाथों का खिलौना बनकर रह जाता है। हम देखें अलिखित संविधान को, तो अलिखित संविधान बहुत कम देशों में है, तीन चार ही देशों में होगा, और वहाँ बहुत अच्छी व्यवस्था चल रही है, राजनीतिक दलों के हाथों का खिलौना बना नहीं है। तो हम थोड़ा पीछे जाकर देखते हैं अन्य देशों को। तो हम प्रथम विश्व युद्ध की बात करें और जर्मनी को देखें तो प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी को युद्ध में धकेलने वाला और बर्बाद करने के पीछे राजनीतिक दलों का ही हाथ था। तो प्रथम विश्व युद्ध और हिटलर के पहले अगर हम जर्मनी को देखें तो जर्मनी में बहुदलीय प्रथा थी, बहुदलीय व्यवस्था थी, और इस बहुदलीय व्यवस्था में जो व्यापारी थे, व्यापारियों का बहुत ज़्यादा इसमें प्रभाव था। व्यापारी धन कमाने के लिए, लाभ कमाने के लिए उन्होंने जर्मनी की जो नीतियाँ थी, विधियाँ थी, उसमें मनमाना इन्होंने परिवर्तन किया और जर्मनी को बर्बाद कर दिया विश्व युद्ध में। इसके बाद हिटलर ने देखा कि जर्मनी बर्बाद हो रहा है, तो हिटलर ने सत्ता संभाली और एक कठोर संविधान को बनाया। हालांकि वो जो संविधान था वो अत्याचारी संविधान भी था। तो जर्मनी को देखकर हम क्या सीख रहे हैं कि ये जो राजनीतिक जो दल हैं वो अपने स्वार्थ में, अपनी इच्छाओं के अनुसार मनमाना परिवर्तन यहाँ पर करते हैं, चूँकि संविधान कैसा है, अलिखित है।
अब यहाँ पर हम भारत को देख सकते हैं। भारत में भी जो राजनीतिक दल हैं, कभी महिलाओं को लेकर, कभी अल्पसंख्यकों को लेकर, तो कभी जो पिछड़े लोगों को, उनकी भावनाओं को वो उभारते हैं और अपना फायदा यहाँ पर उठाते हैं। एक और एग्जाम्पल देखते हैं फ्रांस का। तो फ्रांस जो है द्वितीय विश्व युद्ध तक इन्हीं बहुदलीय व्यवस्था का वो शिकार रहा है। राजनीतिक दल मनमाने तरीके से फ्रांस को पूरा बर्बाद करके रख दिया हुआ था। तो ऐसे में डी गॉल जो थे वो फ्रांस के राष्ट्रपति बनते हैं और आज जो फ्रांस है की स्थिति है उनकी ही वजह से फ्रांस की ये स्थिति है। तो हम देखते हैं संविधान अलिखित है, वहाँ तो खिलौना नहीं बना है राजनीतिक दलों का, पर जहाँ लिखित संविधान है वहाँ हमको देखने को मिलता है कि राजनीतिक दलों ने खिलौना बना के रख दिया है संविधान को। तानाशाही का भय। सत्ताधारी दल बहुमत के समर्थन के आधार पर किसी भी परिस्थिति में अलिखित संविधान का फायदा उठाकर उसमें ऐसे परिवर्तन कर सकता है जो उसे निरंकुश या तानाशाह बना सकता है। इसमें शासक दल के तानाशाह बनने की पूरी संभावना रहती है। अब हम यहाँ पर देखते हैं, चाहे गद्दाफी हो, चाहे सद्दाम हुसैन हो, चाहे तालिबान हो या हिटलर हो, इन सभी नेताओं ने, इन तानाशाहों ने अपनी तानाशाही के आधार पर संविधान और नियमों को तोड़ मरोड़ कर इन्होंने शासन किया है। हालाँकि अगर लिखित संविधान होता भी तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इतने तानाशाह हैं कि उनके लिए संविधान भी कोई मायने नहीं रखता। यहाँ पर अगर संविधान लिखित होता तो एक विकासशील राज व्यवस्था में जो नागरिक हैं या विरोधी दल है तो कम से कम वो न्यायपालिका की दुहाई तो दे पाते, पर वो अलिखित संविधान होने की वजह से वो दुहाई भी नहीं दे पाएँगे। अगर इसका हम उदाहरण देखें पाकिस्तान में, तो जिया उल हक हैं और मुशर्रफ है, इनके शासनकाल में आपको देखने को मिलेगा कि इतना तानाशाही था, राजनीतिक अस्थिरता आ चुकी थी। चूँकि वहाँ का संविधान लिखित है इसलिए वहाँ पर राजनीतिक स्थिरता लाई जा सकी। तो हम देखते हैं कि जो अलिखित संविधान होता है, लिखा ना होने की वजह से वहाँ तानाशाही बढ़ने की जो संभावना होती है वो ज़्यादा होती है। पर अगर लिखित हो तो न्यायपालिका के पास जाकर संविधान को या देश को बचाया जा सकता है।
ब्रिटेन का जो संविधान है वो अलिखित है और काफ़ी सुव्यवस्थित तरीके से वो चल रहा है, क्योंकि 550 सालों तक लगभग वो प्रजातांत्रिक व्यवस्था पर चल रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि शासन के जो विभिन्न अंग हैं, अगर अपनी जिम्मेदारियों को अगर सही तरीके से करें तो किसी भी प्रकार के तानाशाह होने की कोई संभावनाएँ नहीं होती हैं। अब देखते हैं निष्कर्ष। लिखित अलिखित संविधान के गुण और दोष हों, आधुनिक युग में लिखित संविधान ही अधिक उपयुक्त माना गया है। केवल ब्रिटेन का संविधान ही अलिखित है, अन्य सभी प्रमुख देशों के संविधान लिखित ही हैं। तो हम निष्कर्ष से ये समझते हैं कि संविधान जैसा भी हो, चाहे वो लिखित हो चाहे वो अलिखित हो, दोनों के अपने गुण और दोष होते हैं। हालाँकि जो अलिखित संविधान होते हैं उसके गुण कम और दोष ज़्यादा होते हैं, इसलिए विश्व के अधिकांश देशों ने अपने संविधान को लिखना ज़्यादा महत्वपूर्ण समझा है और लिखित संविधान की अपनी ही विशेषता होती है। तीसरा जो वर्गीकरण है वो है परिवर्तनशीलता के आधार पर। संविधान के संबंध में दिए गए पहले वर्गीकरणों की अपेक्षा यह वर्गीकरण अधिक वैज्ञानिक और तर्कसंगत है। इस परिवर्तनशीलता और अपरिवर्तनशीलता संविधान का वर्गीकरण सबसे पहले लॉर्ड ब्राइस ने किया था। अब ये लॉर्ड ब्राइस कौन है? लॉर्ड ब्राइस जो है ब्रिटेन के लिबरल पार्टी के वो नेता थे, विधिवेत्ता थे और राजदूत भी थे। उन्होंने कहा, सबसे पहले उन्होंने ही विभाजित किया है। इस प्रकार संविधान में संशोधन की विधि आसान है या कठिन, इन कसौटी के आधार पर लॉर्ड ब्राइस ने संविधान के दो भेद बताए हैं। पहला कठोर संविधान और दूसरा लचीला संविधान। कि लचीला संविधान क्या होता है, तो लचीला संविधान देखिए, लचीला संविधान उसे कहते हैं जिसमें साधारण कानून और संवैधानिक कानून में कोई अंतर नहीं होता है। यदि संवैधानिक कानून बनाने और साधारण कानून बनाने की प्रक्रिया व संशोधन की प्रक्रिया एक जैसी हो तो उस राज्य के संविधान को परिवर्तनशील या लचीला कहेंगे। आइए देखते हैं हम डाइसी की, डाइसी ने क्या कहा है। तो डाइसी ने कहा है कि परिवर्तनशील जो संविधान है जिसमें साधारण अथवा संवैधानिक किसी भी कानून को किसी एक ही संस्था, संसद द्वारा और एक ही प्रक्रिया द्वारा कानून, कानूनी रूप से परिवर्तित किया जा सकता है। गार्नर क्या कहते हैं? परिवर्तनशील संविधान वह संविधान है जिसकी साधारण कानून से अधिक शक्ति और सत्ता नहीं है, जो साधारण कानून की भांति ही परिवर्तित की जा सकती है, चाहे वह एक प्रलेख या अधिकांशतया परंपरा के रूप में हो। तो हम देख रहे हैं कि इंग्लैंड का संविधान लचीले या परिवर्तनशील संविधान का सर्वोत्तम उदाहरण है। ब्रिटेन में संसद ही साधारण कानूनों को पारित करने की भांति ही संवैधानिक कानूनों को पारित करके सुगमतापूर्वक संशोधन कर सकती है। प्रोफेसर टेम्पले ने स्पष्ट यहाँ पर लिखा है कि ब्रिटेन या इंग्लैंड की संसद में साधारण कानून को बदलने और संवैधानिक कानूनों में संशोधन करने के लिए एक ही प्रक्रिया है। इंग्लैंड में कुत्तों पर कर लगाने के कानून और सामंतों को समाप्त करने के कानून, इन दोनों की प्रक्रिया के बीच में कोई अंतर नहीं है। राष्ट्र के विकास में सहायक परिवर्तनशील संविधान को आवश्यक परिस्थितियों के अनुसार परिवर्तित करके राष्ट्र के विकास या प्रगति में की जा सकती है। उदाहरण के लिए हम ब्रिटेन के पिछले 1500 वर्षों के इतिहास को ले सकते हैं, जिसमें संविधान के लचीलेपन या परिवर्तनशीलता के कारण ही वहाँ का राजनीतिक जीवन बिना किसी उतार चढ़ाव के, बिना अशांति के निरंतर प्रगति की ओर बढ़ता रहा है। तो ये जो लचीला जो संविधान है, अगर हम ब्रिटेन का उदाहरण देख रहे हैं तो ब्रिटेन तो काफ़ी प्रगति किया है लचीले संविधान के अनुसार, पर अमेरिका को देखिएगा वो कठोर संविधान है और कठोर संविधान में आप देखिएगा कि वहाँ के राज्यों को ये अधिकार मिला है कि वो संघ से अलग हो सकते हैं, भारत का भी जो संविधान है वो भी कठोर संविधान है, पर फर्क इतना है कि भारत के जो राज्य हैं वो संघ से अलग नहीं हो सकते। पर भारत ने भी ऐसी नीतियां बनाई हैं जिससे जो भारत है तरक्की कर रहा है, राष्ट्र का विकास कर रहा है। बात हम करें द्वितीय विश्व युद्ध की, तो द्वितीय विश्व युद्ध से पहले और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दोनों ही स्थितियों में हम ब्रिटेन और अमेरिका को देखते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध के पहले जो ब्रिटेन था काफी धनी था और शक्तिशाली था, पर द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ब्रिटेन काफी कमजोर हो गया और आर्थिक रूप से भी उतना शक्तिशाली नहीं रहा। पर जो अमेरिका है वो काफी शक्तिशाली और धनी भी रहा। वहाँ का संविधान कठोर है, पर उस कठोर संविधान के होते हुए भी उन्होंने बहुत विकास किया, इतना विकास किया कि उसने ब्रिटेन को भी पीछे छोड़ दिया। ब्रिटेन से भी आगे अमेरिका उन्नति में है और अमेरिका इतना ज़्यादा उन्नत है कि उसने कई सारे राज्यों को भी उन्नत बनाया है, चूँकि वो धनी है। उन्होंने कई सारे राज्यों को जो उधार हैं वो दिए हैं, उनकी अर्थव्यवस्था को ऊंचा उठाया है। ब्रिटेन 500 वर्षों से शासन कर रहा है और अमेरिका 200 वर्षों से शासन किया, तो 200 वर्ष में शासन किया, कठोर संविधान है, फिर भी वो ब्रिटेन से आगे है उन्नति में। तो यहाँ पर देखने वाली बात है कि संविधान लचीला है तो भी वो उन्नति कर सकता है और कठोर है तब भी वो उन्नति कर सकता है। इसमें लचीला होना या कठोर होना इतना महत्वपूर्ण नहीं है। दूसरा, संकट काल के लिए उपयुक्त। परिवर्तनशील संविधान का सबसे बड़ा गुण यह है कि उसकी लोचशीलता के कारण उसे संकट काल में शीघ्र और सुगमता पूर्वक परिवर्तित या संशोधित किया जा सकता है। उदाहरण में प्रथम विश्व युद्ध तो हम संकट काल के लिए उपयुक्त है, लच, संकट काल के लिए उपयुक्त है लचीला संविधान। जैसे ब्रिटेन को देखिए, संविधान यहाँ का लचीला है और जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ या द्वितीय विश्व युद्ध हुआ तो वहाँ पर हम देखेंगे कि संसद का कार्यकाल बढ़ा लिया गया। क्यों बढ़ा लिया गया? क्योंकि संविधान लचीला था। प्रधानमंत्री को बदल दिया गया। क्यों बदल दिया? क्योंकि संविधान लचीला है। मंत्री परिषद को युद्ध संचालन के लिए विशेष अधिकार दिए गए। अगर लिखित संविधान होता या कठोर संविधान होता तो शायद इतना बड़ा जो डिसीजन है जो ब्रिटेन ने लिया वो नहीं ले पाते।
भारत की तरफ देखते हैं। भारत में अब जरा भारत की ओर देखिएगा, भारत में संकटकालीन स्थिति आई है और भारत में जो अधिकार है वो संसद के पास है कि भारत के किस क्षेत्र को किसी दूसरे देशों को देना है या किसी दूसरे क्षेत्र को भारत में विलय करना है। ये जो शक्ति जो है वो संसद के पास होती है। जब संकट काल की स्थिति आई तब भारत ने लाहौर तक को कब्जे में कर लिया था, पर लाहौर को भारत में नहीं मिला सकते क्योंकि ये जो अधिकार है वो संसद के पास है। तो ये कठोर संविधान होने की वजह से ये हमें नुकसान तो हुआ है, पर ये भी देखिएगा कि कभी भी युद्ध में भारत हारा नहीं है। संविधान की वजह से हमें हार का सामना कभी देखने को नहीं मिला है।
कर सकते हैं लिखिए।
एक और उदाहरण देखते हैं हम अमेरिका का। अमेरिका का जो संविधान है वो कठोर संविधान है। कठोर संविधान होते हुए भी अमेरिका जो चाहता है वो कर लेता है। तो यहाँ पर आप देखिएगा ब्रिटेन लचीला संविधान है, इसलिए वो जैसा चाहे वैसा डिसीजन वो ले लेता है। पर अमेरिका कठोर संविधान होते हुए जैसा चाहे वैसा डिसीजन ले लेता है। पर भारत कठोर संविधान है, पर वो बिना संसद के स्वीकृति के या बिना संसद के वो कोई भी डिसीजन वो नहीं ले सकता है, जबकि भारत का संविधान भी लिखित और कठोर संविधान है। तीसरा है क्रांति की संभावना नहीं। लचीले संविधान में समय और परिस्थितियों व समाज की मांग के अनुसार सरलता से परिवर्तन किया जा सकता है। परिणाम, क्रांति और विद्रोह की बहुत कम संभावनाएं रहती हैं, क्योंकि क्रांति उसी समय होती है जब जनता की इच्छा अनुसार आवश्यक परिवर्तन शांतिपूर्ण ढंग से ना किया जा सके। ब्रिटेन में लचीले संविधान के कारण ही बिल्कुल शांतिपूर्ण ढंग से कुलीन वर्ग के हाथ से राजसत्ता निकलकर सामान्य जनता के हाथ में आ गई। इतने बड़े परिवर्तन के लिए ब्रिटेन में कोई भीषण क्रांति नहीं हुई है। ये जो पॉइंट है वो ये कहता है कि अगर संविधान लचीला होगा तो क्रांति की कोई संभावना नहीं होगी। पर हम देखते हैं कि और भी सारे देश अगर क्रांति नहीं होती लचीले संविधान की वजह से, तो बाकी सारे देशों ने, और भी बहुत सारे देश हैं, उसने अपने संविधान को कठोर क्यों बनाया? उनको भी लचीला बनाना चाहिए था संविधान, उन्होंने कठोर बनाया। जैसे कि भारत में दो तिहाई बहुमत चाहिए संविधान में परिवर्तन के लिए, दक्षिण अफ्रीका में तीन चौथाई बहुमत चाहिए परिवर्तन के लिए, और अमेरिका में दो तिहाई बहुमत के साथ तीन चौथाई राज्यों की सहमति भी चाहिए। तो इतना कठोर क्यों बनाया गया है? बात करें क्रांति की तो भारत भी ब्रिटिश शासित था और भारत ने ब्रिटेन के विरुद्ध क्रांति की है और स्वतंत्रता प्राप्त की और अपना कठोर संविधान बनाया है। अमेरिका भी ब्रिटेन शासित देश है, उसने भी ब्रिटेन के विरुद्ध क्रांति की है और उसने भी अपना संविधान बनाया और कठोर बनाया। ऑस्ट्रेलिया को भी अगर हम देखें तो ऑस्ट्रेलिया भी आ, के कैदियों ने क्रांति की है ब्रिटिश के विरुद्ध और उन्होंने भी अपना संविधान कठोर बनाया है। क्या उन्हें नहीं पता था कि कठोर संविधान बनाने के आ, के बाद भी उनके देशों में क्रांति हो सकती है? उनके लिए सबसे ज़्यादा जो प्रमुख मुद्दा था देश के अंदर सुदृढ़ सरकार की। अगर देश के अंदर सुदृढ़ शासन व्यवस्था होगी तो क्रांति क्यों होगी? अगर क्रांति होती भी है तो उसको निपटाया जा सकता है। इसलिए जो संविधान है उसका लचीला होना क्रांति को रोकने के लिए अनिवार्य नहीं है। कठोर संविधान के माध्यम से भी क्रांतियों को रोका जा सकता है। चौथा, समयानुकूल और निरंतरता। परिवर्तनशील संविधान परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को ढालने में सक्षम होता है। यह संविधान समयानुकूल निरंतर परिवर्तित होते रहता है। इस प्रकार भूत, वर्तमान और भविष्य के बीच एक संबंध बना रहता है। यहाँ पर आप देखिएगा कि जो संविधान जो होता है, बड़े-बड़े संविधान को देखिएगा, जितने महत्वपूर्ण संविधान हैं जिन देशों के, उनको बहुत ही दूरदर्शी लोगों ने बनाया है। चाहे वो ऑस्ट्रेलिया का संविधान हो या भारत का संविधान हो या अमेरिका का संविधान देखिएगा। जैसे भारत का संविधान, ऑस्ट्रेलिया का संविधान और अमेरिका का संविधान देखिए। भारत में जब पंचायतों की आवश्यकता हुई तो भारत ने बहुत ही सरलता के साथ संविधान में पंचायतों का उपबंध किया गया, जबकि भारत का संविधान कठोर संविधान है, पर आवश्यकता को ध्यान में रखकर यहाँ पर परिवर्तन किया जा सका। ऑस्ट्रेलिया का संविधान, ऑस्ट्रेलिया कैदियों के द्वारा बसाया गया देश है, उन्होंने भी अपने देश का संविधान बहुत ही अच्छा बनाया है।
आप अमेरिका देखिएगा, अमेरिका में ये कहा जाता था, वहाँ रंग भेद होता था, तो यहाँ तक कि उनके जो राष्ट्रपति थे उन्होंने भी ये बोल दिया था कि अमेरिका में रंग भेद को हटाना संविधान से असंभव है, पर वहाँ पर भी संविधान में परिवर्तन किया गया और रंग भेद को वहाँ से हटाया गया है। अगर दक्षिण अफ्रीका के संविधान को देखिएगा, जो कि कठोर संविधान है जिसमें तीन चौथाई बहुमत की आवश्यकता होती है और जहाँ पर शासन भी वाइट्स ही करते हैं, वहाँ पर भी संविधान में संशोधन हुआ और रंग भेद को वहाँ पर भी खत्म किया गया। तो ज़रूरी नहीं है कि जो लचीला संविधान होता है उसमें ही आसानी से परिवर्तन होता है, लेकिन जो कठोर संविधान है उसमें भी समय, परिस्थिति और आवश्यकता अनुसार परिवर्तन किया जा सकता है। पांचवा है जन आकांक्षाओं का प्रतिबिंब। लचीला संविधान देश की आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक परिस्थितियों के साथ बदलते रहने के कारण जन आकांक्षाओं को संतुष्ट कर देते हैं। यह संविधान युग के पीछे ना रहकर युग के साथ-साथ चलता है। अतः लचीला संविधान को जन आकांक्षाओं का प्रतिबिंब कहा जाता है। इसमें आप देखिएगा कि लचीला संविधान आसानी से परिवर्तन हो जाता है, तो जनता की इच्छा के अनुसार इसमें आसानी से परिवर्तन कर दिया जाता है। पर अगर हम देखें राजतंत्र को, अगर हम एक एग्जाम्पल के रूप में देखें तो राजतंत्र में जन इच्छाओं का, आकांक्षाओं का सम्मान होता भी था और नहीं भी होता था। अगर जन इच्छाओं का सम्मान होता तो क्या ब्रिटेन में तीन वर्ग होते? सामंत वर्ग, धार्मिक वर्ग और कृषक या दास वर्ग। अगर जन इच्छाओं का सम्मान होता तो क्या फ्रांस में फ्रांसीसी क्रांति होती? नहीं होती। रूस में जन आकांक्षाओं का पूरा होता तो क्या वहाँ जार को, उसके पूरे खानदान को समाप्त कर दिया जाता? नहीं ना। तो यहाँ पर देखिए जो अमेरिका है वो कठोर संविधान तो है, पर वो जन आकांक्षाओं का प्रतिबिंब है। जब अमेरिका का संविधान बनाया गया तब अमेरिका के अलग-अलग राज्यों के जो सेना अध्यक्ष थे उन वो आए थे और उन्होंने अपने अलग-अलग विचार वहाँ पर रखे।
यहाँ पर यह भी देखिएगा कि अमेरिका जो है वो ब्रिटिश उपनिवेश था, लेकिन उसने ब्रिटेन को ए टू जेड उसने कॉपी नहीं किया। जैसे कि आईसीएस का पद है वो ब्रिटिश, अ, स-, अ, संविधान का है, लेकिन अमेरिका ने वो पद नहीं लिया। उन्होंने अपने देश की प्रशासनिक व्यवस्था के लिए कोई दूसरी व्यवस्था उन्होंने की, लेकिन भारत ने जो आईसीएस का जो पद है वो ब्रिटेन से, अ, ग्रहण किया है। भारत ने 1935 का जो एक्ट था उसका 80% ब्रिटेन से लिया है, जबकि अमेरिका ने हूबहू उसने कॉपी नहीं किया। जैसे कि ब्रिटेन है राइट हैंड ड्राइव है, तो अमेरिका लेफ्ट हैंड ड्राइव को उसने लिया है। उसने अपने देश के लिए एक अलग ही व्यवस्था उसने बनाई है, जबकि वो भी उपनिवेश था ब्रिटेन का। यहाँ पर आप ये भी देखिएगा कि आयरलैंड जो है, आयरलैंड ने भी अपना संविधान जो है वो जन आकांक्षाओं के आधार पर ही बनाया है, जिसमें एक चीज़ आप देख सकते हैं नीति निर्देशक तत्व को, और भारत ने वो नीति निर्देशक तत्व जो है वो आयरलैंड से ग्रहण किया है। तो हम ये देखते हैं कि सिर्फ लचीला संविधान है, इसी के आधार पर हम ये बोल नहीं सकते हैं कि वो जन आकांक्षाओं का प्रतिबिंब है। कठोर संविधान भी जन आकांक्षाओं का प्रतिबिंब होता है।
भारतीय संविधान निर्माताओं ने अन्य देशों के संविधानों को पढ़ा और जो भी विशेषता उन्हें नजर आई, उन विशेषताओं को भारत के संविधान में शामिल किया। तो आइए हम भारत के संविधान के कुछ स्रोत हैं उसको हम देखते हैं। जैसे भारत शासन अधिनियम 1935, इनसे संघात्मक व्यवस्था, राज्यपाल का पद, न्यायपालिका, लोक सेवा आयोग, आपातकाल उपबंध और प्रशासनिक व्यवस्था, ये हमने भारतीय शासन अधिनियम 1935 से लिया है। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया से हमने अनुसूची 12 अनुसूची जो है हमारे पास, तो अनुसूची जो है वो हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है। अंतरराज्यीय या अंतरराष्ट्रीय व्यापार और वाणिज्य की स्वतंत्रता, ये भी ऑस्ट्रेलिया से ही लिया है। संसद का संयुक्त अधिवेशन, दोनों सदन साथ में अधिवेशन होता है, तो वो हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है। कनाडा, कनाडा से हमने संघात्मक शासन में शक्तिशाली केंद्र, संघात्मक शासन में शक्ति का विभाजन होता है, पर केंद्र को ज़्यादा शक्तिशाली बनाया। अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र के पास होंगी। अमेरिका भी संघात्मक देश है, लेकिन अमेरिका भी संघात्मक देश है, पर वहाँ अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र के पास नहीं, किंतु राज्यों के पास होती हैं, पर भारत में अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र के पास होती हैं। तो ये विशेषता हमने कनाडा से लिया है। राज्यपाल की राज्यपाल की नियुक्ति केंद्र के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय का परामर्शदात्री रूप सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं, वो राष्ट्रपति को परामर्श देते हैं। ये हमने कनाडा से लिया है। आयरलैंड आयरलैंड से हमने राज्य के नीति निर्देशक तत्व लिया। राज्यसभा में 12 सदस्यों का मनोनयन, ये भी हमने आयरलैंड से लिया है। और राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रणाली, अनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली, ये भी हमने आयरलैंड से लिया है। जापान, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ये हमने जापान से लिया। रूस, मौलिक कर्तव्य, प्रस्तावना में जो आदर्श है सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय की, ये भी हमने रूस से लिया है। यूके या ब्रिटेन, ब्रिटेन से संसदात्मक शासन, विधि का शासन, संसदीय प्रक्रिया, एकहरी नागरिकता। भारत संघात्मक देश है और संघात्मक देश में दो प्रकार की नागरिकता होती है, पर भारत संघात्मक होते हुए भी एकहरी नागरिकता को अपनाया है, जो उसने ब्रिटेन से लिया है। मंत्रिमंडल व्यवस्था, संसद के विशेषाधिकार और द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका, ये भी ब्रिटेन से लिया गया है।
अमेरिका, अमेरिका से मौलिक अधिकार, स्वतंत्र न्यायपालिका, न्यायिक पुनर्विलोकन, राष्ट्रपति पर महाभियोग, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाने और उपराष्ट्रपति का पद, ये हमने अमेरिका से लिया है। जर्मनी, संकट काल या आपातकाल में मौलिक अधिकार का स्थगन, ये हमने जर्मनी से लिया है। दक्षिण अफ्रीका, संविधान में संशोधन और राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन, ये दक्षिण अफ्रीका से लिया गया। फ्रांस, गणतंत्र और प्रस्तावना में जो आदर्श है, स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व, ये हमने फ्रांस से लिया है।
लिखित और अलिखित संविधान में अंतर। लिखित संविधान निर्मित होते हैं पर अलिखित संविधान विकसित होते हैं। लिखित संविधान का निर्माण एक संविधान सभा द्वारा किया जाता है, जबकि अलिखित संविधान परंपरा व रीति रिवाज या अभी समय पर आधारित होते हैं। लिखित संविधान स्पष्ट व निश्चित होते हैं, जबकि अलिखित संविधान अस्पष्ट और अनिश्चित होते हैं। लिखित संविधान कठोर होते हैं, जबकि अलिखित संविधान लचीला होता है। लिखित संविधान में शासन की निरंकुशता का भय नहीं रहता, जबकि अलिखित संविधान में शासन की निरंकुशता का भय रहता है। लिखित संविधान में क्रांति का भय रहता है, जबकि अलिखित संविधान में क्रांति का भय नहीं रहता। लिखित संविधान संकट काल के लिए उपयुक्त नहीं है, जबकि अलिखित संविधान संकट काल के लिए उपयुक्त है। लिखित संविधान संघात्मक शासन के लिए उपयुक्त है, जबकि अलिखित संविधान संघात्मक शासन के लिए अनुपयुक्त है। लिखित संविधान का सर्वोत्तम उदाहरण अमेरिका है और अलिखित संविधान का सर्वोत्तम उदाहरण ब्रिटेन है।
दूसरा अंतर हम देखते हैं लचीले और कठोर संविधान में अंतर। लचीला संविधान अलिखित होता है, जबकि कठोर संविधान लिखित होता है। लचीले संविधान में संशोधन की प्रक्रिया सरल होती है, जबकि कठोर संविधान में संशोधन की प्रक्रिया जटिल होती है। लचीले संविधान साधारण कानून तथा संवैधानिक कानून में अंतर नहीं किया जाता, जबकि कठोर संविधान में साधारण कानून और संवैधानिक कानूनों में अंतर किया जाता है। लचीले संविधान राष्ट्रीय विकास और प्रगति में सहायक होते हैं, जबकि कठोर संविधान राष्ट्रीय विकास और प्रगति में सहायक नहीं होते हैं, क्योंकि संविधान में संशोधन समय के अनुसार होना कठिन होता है। लचीला संविधान संकट काल के लिए उपयुक्त होता है, जबकि कठोर संविधान संकट काल के लिए अनुपयुक्त होता है। लचीला संविधान संघात्मक शासन के लिए अनुपयुक्त होता है, जबकि कठोर संविधान संघात्मक शासन के लिए उपयुक्त होता है। लचीले संविधान में क्रांति की संभावना नहीं रहती, क्योंकि समय के अनुसार संविधान में परिवर्तन किया जाता है। कठोर संविधान क्रांति की संविधान संभावना बनी रहती है। लचीले संविधान में संशोधन करने का अधिकार संसद अथवा व्यवस्थापिका को होता है, जबकि कठोर संविधान में संशोधन करने के लिए संसद के से उच्चतर एक संस्था की आवश्यकता होती है। लचीले संविधान में संसद की शक्ति असीमित होती है, संसद की स्थिति सर्वोच्च होती है, जबकि कठोर संविधान में संसद की शक्तियां संविधान द्वारा सीमित कर दी जाती है, संविधान को सर्वोच्चता दी जाती है।